नमिश्कार साथियों सूरी नगरी उनिक लोग लासस के यूटूब चैनल पर मैं और मिला राठी आपका हार्दिक स्वागत और अभी नंदन करती हूं बात करें जुडिश्री के एक्जाम के जब कभी बात आती है एललबी स्टूडेंट की तो उनके दिमाग में हमेशा आता जुडिश्री और आना भी चाहिए क्योंकि जब भी कभी हम लॉग करते हैं तो हमारा पस दो अबजेक्ट होते हैं यह तो एड़ोकेट बनना यह मैं कौन-कौन सा एक्जाम दे सकता हूं इंग्लिश मीडिया वाला पूरा हिंडिया दे सकता है हिंदी मीडिया वाला क्या-क्या दे सकता है राजस्थार यूपी यूके बिहार जारखंड 36 गड़ ठीक है उत्राखंड यूपी रास्थान यूपी यूपी यूके बीजेस जेस और 36 गड़ एक दो ती चार पाच छे शे स्टेट तो मिनिमुम दे सकता है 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 ना उकाद को हिंदी भासी बज़ गया तो देख ले ना बागी ये तो हैं जहां पे टू इन वन पेपर बाते दोनों क्या बोलते हैं दोने लेंग्वेज बाते आप दे सकते हैं इसके लावा कॉमन सब क्या क्या दे सकते हैं जैसे गुजरात तो गुजराती आने चाहिए हरयन आप दे सकते कोई दिक्कत नहीं है डेली आप दे सकते कोई दिक्कत नहीं है पंजाब हरकोई नहीं यह हैं ना OJS का तरो यह सकते हैं WG 및 दे सकते हैं आसाम के अंदर EJS जाई इह हैं आपको a pjs भी आप दे सकते हैं और उना चलपादेश भी आप दे सकते हैं महारास्टा भी आप दे सकते हैं हाँ मैंने कोई सा्त याथ है स्टेट एक रह गये तैस में न आप जुस सांथ पॉल एंपी जेस तो मुझे साथ याथ है जिसमें हिंदी इंग्लीष पर आते है ठीक है यह आप दे सकते हैं सब्सक्राइब肉 क 14 कि आप सो सकते हैं जैसे जेनड के कब दे सकते हैं गोवा का अपना एक सेलेबस होता वो भी आप दे सकते हैं जिनके पास एंगलीश अप्सक्राइब रेखेज के ही माचल पर दे सकते हैं देने को कोही नमा questo, नहीं कोja एक तो एक ऩानाम रह गया हो घुटे ना करते हैं कि महारास्ट गुजरात हो गया बिहार यूपी ऊगया राजस्तान गुजरात हो गया अंदर परदेश हो गया आपका उसके बाद गोवा भी अपने आपके निकालता है जुडिश्री जमुएन कास्वित हो गया पंजाब हो तो देख लिजिए यह सब स्टेट का प्रिपरेशन सुरी नगरी उनिक लोग लास कराती है बड़ पंजाब की गुरुमुखी नहीं करवाते तो गुजरात की आपकी गुजराती नहीं कराते हैं लोग की करवाते हैं ठीक है लोग कम्प्रीट पढ़ाते हैं यूटूब पर लोग काई बार देखा होगा दोनों लेंग्रिश्म पढ़ाती हूं में बहुत अच्छे से समझाती हूं मैं तो चलता है साथ सा जब क्लास में पढ़ाते तो प्रीमेन, इंटर्व्यू, प्रेजेंटेशन भी सिखाते हैं यह सब भी साथ सा चलता रहता है इन में से कहीं ऐ तो जीके की चुरुत पढ़ी नहीं तो मैं पढ़ी नहीं फिर फैकल्टी लगा के जीके पढ़ाना मुझे ठीक नहीं लगा क्योंकि जो मैं पढ़ाते हूं रिवाइज, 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 रिपीटेशन, रिपीटेशन, रिवाइज कराती रहती हूं वो जोना है मेरा कि मैं भी जीके की प्रफेशिन करूँ आपको पढ़ाओं तो देखो कोई अच्छे तीशर मेले मुझे गुरु ढूंडूंगी मैं भी अपने लिए जो मुझे जीके इछे से पढ़ा सके और गुरु जी को पहले हिए कि गुरु जी आपसे जीके पढ़ना है सि में कोचिंग करूंगी जब भी जी के तो जो इस गुरू के पास जाओंगी जरूर बताऊंगी क्योंकि मैं तो अब लग बग बहुत एक्जाम के लिए तो जो चुकी हूं I'm 35 प्लस ना तो बहुत एक्जाम के लिए और जोग एक तो जी के मिरें काम काने वाला नहीं एक दो भी लेता था मिला यूपी देने का तो जोगता है यूपी से एक तो जी के हम लोगा वालों के लिए बैसे कम होता है is स्पेशली उन स्टेट के लिए जीके होता ही और इस जीके की बाद को तो राजस्तान वाज सोसते हैं ठीक है हमें तो आर जेस्ट एडीज में इतना पढ़ना नहीं है बाहर जाना तो पढ़ते हैं तो मैं तो सारे जुडिशी अस्पिरेंट को कहूंगी जीके पढ़े बहुत फिलाल एक law institute है हां कोज स्टेट को हम हिंदी grammar पढ़ाते हैं वह मैं पढ़ाती हूं और कोज स्टेट को हम इंग्लिश करामर पढ़ाते हैं जल्दे ही में एक इंग्लिश का एक ऐसा कोर्स रूख होंगी जो 60 देस का हैं जिसमें कखका की की इंग्लिश से स्रूख करेंगे और वहां स्पलिंग बनाना सीखेंगे और सीखाएंगे वह साथ इनका कोर्स काम आएगा उन बच्चों के लिए हिंदी मेटिम के लिए जिनको बिल्कुल नहीं आती है और जो हमेशा डरते हैं इंग्लिश से तो एडलिस उनको इंग्लिश को इसे लिखना है कैसे इसको हो रहेगा आपको बारबा किसी अपने फ्रेंड को फोन करके उसके अब्लिकेशन नहीं लेनी पड़ेगी वह कोर्स हम जल्दी शुरू करें और यह कोर्स सिक्स स्टेंडर से लेकर कॉलेज वाले तक ओफिस वालों के लिए महिलाओं के लिए पुरुष के लिए हाउस करने के लिए तो वह कोर्स बहुत जल्दी आपके सामने लोंच होने वाला है उसके बहुत सारी प्लानिंग हो चुकी है प्रेपरेशन हो चुकी है थोड़ा सा फाइनल टच है बाकि यह जल्दी आपके सामने आएंगे और इसका टाइमिंग रहेगा इवनिंग फो तो से पांच एक घंट की क्लास रहेगी और जब जब जरुद पढ़ेगी तो उसको थोड़ा बढ़ाते रहेंगे तो फिलाल चार से पांच का टाइम है मारे पास उसके लिए जो क्लास सिक्स के स्टुडेंट से लेकर हर कैटेगरी के लिए रहेगा तो हिंदी ग्रमर पढ़ा और अगर पहलते चाहित भी था स्टैम भी था तो पेस्ट भी था लए रेविन्य वी था तो टेनेंसी भी था है तो यह से ले घुड़ धोड ऐब पार्टरिशिप भी था इजिमेंड वी था हिंदू लोबी था मुस्लिम लोभी था ठीके मेजर तो थे मैं माइनर की बात क पर तो ने स्टुडेक्ट train थैंट हैあ एयूपी कि आदत हो गई कानू को पढ़ने की बढ़ने की समझने की समझहने की इसलिए सारे सटेट के सारे एक्ट अच्छे से पढ़ा पाती हूं कि पढ़ रखे हैं और पढ़ती रहती हूं अपने अपको हर रोज अपडेट करती रहती हूं जो CRPC पढ़ते हैं उसको फिर नया चीज आती आइड करते हैं कई बार तो बच्चों को भी हम वह स्नों डालते हैं जो हमसे पढ़की जा चुक है कि पता है आज एक और बात पता चली कंटीजेंट डिक्री क्या होती है जल्दी सा तुमसे नोट डाउन कर लो तुम्हें पता है कि CPC के अंदर जो है 115 रिवीजन है 2002 के अमेंडमेंट के बाद रिवीजन की जगपे प्राइटी जो है सर्चरी रेट को दी जाती है तो जैसे कोई नहीं चीज को नए अपडेट मिलता है तो तुरंद प्रभाव से जो ग्रूप बने होएते हैं उनको मैस करते हैं कि आप जैज बन जाए जैज की बात करें तो मैं आपकी डेस्टिनी नहीं बतल सकती इस बार राजस्तान जुडिशी का जो रिजल्ट आया वह बहुत ही डरामना रिजल्ट था हुवा ही यू कि मैं आज ही चर्चा कर रहे थी कि देखें कैसी वीडियों ना आई हम होने की जैसे उनका सेलेक्शन होने के बाद तो सलेक्ट नहीं है यानि एक डॉक्यूमेंट जो था एक सेटिविकेट ऑनली वो उनकी नौलेज पर भारी पड़ गया नौलेज था जज़ सलेक्टेड है उनके बास उतने नंबर इंटर्वी प्लस होते हैं इसे कहते हैं डेस इसी को कुछ नहीं मिलता इस बात को मालते हैं अपने जीवन में आप काम करें तो ही आप सफल होंगे बस मुझे बनना है मुझे करना ऐसा नहीं है मैं अपनी स्टूडेंट की बात करूं मेरे इंटर्व के स्टूडेंट है आज ही मैंने वाट्सप्यूम का स्टॉटस सेलेक्शिन होना या ने होना उनके हाथ में थोड़ी था लेकिन बैठे थोड़ी जितना ग्यान उना अरजित किया उनके पास एक वे हैं कि आप बैठे नहीं रहोगे जज़ बन लो काम करो पैसे कमा लो घड चला लो परिवार चला लो जीवन जी लो एड़ोकेट बन तो मुझे इच्छा अगरमन को कॉंगर चलेट भी क्या मैं खुश विवाओ बैठा नहीं है निरास नहीं है हतास नहीं काम तो किया क्योंकि यार्जिस का रिजल्ड बता रहा है कि हम किसी की डेस्टिनी नहीं बदा सकते हैं बठा हम एक बाद कॉसिस तो कर सकते हैं कि बनन आप रिपरेशन करतें जुरी डिशिक है सबके सब्धार नहीं बनेंगे रिखाव यह सभी तो बनी रहा है तो दोनों चीजह है तो इन सब को लेके हम मेहनत कर सकते हैं अब इसी के साथ हम नियू बैच स्टार्ट कर रहे हैं जुडिशिक हैं जैसे कि मैंने कहीं बार बताय कि हमारे morning और evening दोनों time classes चलती है, दोनों time अलग लग बैशे चलते हैं, आप दोनों attend कर सकते हैं, एक attend कर सकते हैं, इसी कड़ी में एक October को, इसी कड़ी में 1 October 2022 को सुरी नगरी Uniqlo classes में सारे state की courses के लिए evening में 5 तू 8 पी एम new batch स्टार्ट हो रहा है, ये batch हमारा online भी है और ये batch हमारा offline भी है, online live classes चलती है, no recording, बस ये हैं कि घर बैठे कोचिंग जिसी पढ़ाई है, no recording, ये offline है, यानि जोदपूर आजस्थान में आके आप class attend कर सकते हैं, जोदपूर आजस्थान में आके class attend कर सकते हैं, दोनों batch साथ चलते हैं, बहुत बढ़िया से चलते हैं, ब देन आप 500 fees submit कीजिये, और उसके बाए आपको लग तक join करना है, demo fees refundable नहीं होती, हाँ, आपकी fees में adjust कर देंगे, बर refundable नहीं होती, उसे आपको idea लग जेगा का आपको, कैसे preparation करनी है, आपको समझ में आरा कनी आरा, आपको continue करना है या नहीं करना है, ठीक बैसी, आपको ए आपके add कर दे जाएगा, ऐसे करके माई classes चलती है, आप सारे इंडिया को एक साथ लेते हैं, उसकी अलग fees है, और स्टेट वाइच की अलग fees है, तो फीस को जानना है, तो आपको कॉल कर सकते हैं, मैं सेच कर सकते हैं, मैं आपको एक रिकोर्डिंग भीजूंगी, मैं आपक के क्वारी के उपर, तो उसमें आपको पूरा बतार कम कैसे पढ़ाते हैं, तो साथ में फीस टेक्चर होता है, आप उसको आपको आपको कोई क्वारी है, तो मुझे कॉल मैसेच कर सकते हैं, तो फाइनली हम लोग नियू बैच स्टार्ट कर रहे हैं, फिर से एक काले हैं, पाइनली हम जितना के कहला आपको उसकान हैं, पिए मैसेYouTube क सकतावा हैयकं प्मचत क के लिएर हैं, पितना कम काते हैं, तो स्टाम्मचत किक्त की कि फिएक्चर कहळूत, औरौकर चाहत